नमस्कार प्यारे साथियों, मैं हिंदी व्याख्याता कविता श्योराण आपके अपने YouTube channel K.V की कलम पर आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। साथियों, आज मैं बात करूँगी कि कैसे आप अपनी पढ़ाई को निरंतर जारी रख सकते हैं। तैयारी के दौरान अपने आप में कुछ बदलाव करके आप लगातार पढ़ सकते हैं। वैसे तो साथियों, जैसा कि मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था कि जिसने दृढ़ इच्छा शक्ति कर ली है, जिसने ठान लिया है, उसके लिए कोई बाधा आ नहीं सकती, कोई भी रुकावट उसके सामने उसकी पढ़ाई में बाधा बनकर नहीं खड़ी हो सकती। लेकिन फिर भी हमारा मन जो है वो ऐसी चीज़ों की ओर जल्दी आकर्षित होता है जो हमारे हित में नहीं है, और फिर उन चीज़ों की ओर आकर्षित होकर हमें, हम बहुत सारा समय बर्बाद कर देते हैं। तो आपको लगातार पढ़ने के लिए सबसे पहले तो ये काम करना होगा कि आपको अपनी एक अलग दुनिया बनानी होगी। जी हाँ साथियों, हर सफल होने वाला व्यक्ति अलग दुनिया बनाता है। मैंने भी बनाई थी और आपको भी बनानी होगी, तभी आप कुछ कर पाओगे, इतिहास रच पाओगे। भीड़ में रहकर जहाँ हम रहते हैं जिन लोगों के साथ, वहाँ उनके साथ रहते हुए साथियों सफल होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। इसलिए आपको भीड़ से अलग तो चलना पड़ेगा साथियों। वो कहते हैं ना कि भीड़ सहारा तो देती है लेकिन पहचान छीन लेती है। तो हर सफल होना, होने वाला व्यक्ति अपनी अलग दुनिया बनाता है, तभी वह सफल हो पाता है। इसके लिए साथियों आपको कुछ दिन के लिए बुरा बनना पड़ेगा। बुरा कैसे? ऐसे नहीं है कि आपको बुरे काम करने पड़ेंगे, बल्कि बुरा ऐसे बनना पड़ेगा साथियों कि आपको, आप सबको खुश तो कभी नहीं कर सकते, लेकिन आपको अपने बारे में सोचना है, अपने ऊपर काम करना है। जब आप अपने ऊपर काम करना शुरू करोगे तो बहुत सारे लोगों को इस पर आपत्ति होगी, क्योंकि आज के समय में बहुत कम शुभचिंतक, रिश्तेदार, मित्र मिलते हैं जो आपको अच्छा रास्ता बताएं। जब भी आप पढ़ने बैठोगे, अपने बारे में सोचोगे, अपना लक्ष्य बनाकर उस पर काम करना शुरू करोगे, तो आपके ही पड़ोसी कहो, रिश्तेदार, मित्र ऐसे मिलेंगे जो आपको उस रास्ते से भटकाने की कोशिश करेंगे। ये कहेंगे, कोई आकर कहेगा चलो कुछ देर मूवी देख के आते हैं, बाहर घूम के आते हैं, या फिर कुछ गेम खेल लेते हैं। ऐसे बहुत सारे साथी मिलेंगे। तो उन सबको आपको ना कहना पड़ेगा। कुछ दिन आपको बुरा भी लगेगा कि मैंने अपने मित्र को, अपने रिश्तेदार को नाराज़ कर दिया, उसको मैंने मना कर दिया। तो बुरा लगे, चाहे रिश्तेदार को लगे, चाहे आपको लगे, लगने दो साथियों, क्योंकि आप जब तक ऐसे रिश्ते नातों को ना नहीं कहोगे तब तक आप सफल नहीं हो पाओगे। अभी जैसे आप परिवार में कोई भी पारिवारिक कार्यक्रम है, कोई शादी विवाह है, उसमें आप नहीं जाओगे तो लोग ये कहेंगे कि ये तो आजकल बहुत किताबी कीड़ा हो गया है और किसी भी कार्यक्रम में हिस्सा नहीं लेता है, कहीं भी आता जाता नहीं है। तो कहने दीजिए उनको, जब आप सफल हो जाएँगे तो कोई याद नहीं रखेगा कि आपने किस कार्यक्रम में भाग लिया था, किस शादी विवाह में आप शामिल हुए थे। और साथियों, अगर असफल हो गए तो कोई ये नहीं कहेगा कि हाँ आपने पारिवारिक जिम्मेदारियाँ निभाई थी, आपने रिश्तेदारी निभाई थी, तब आप असफल हो गए, ऐसी कोई नहीं मानेगा। इसलिए आपको अपने बारे में सोचना है, चाहे कोई बुरा माने तो मानने दो कुछ दिनों के लिए, फिर जब आप सफल हो जाओगे तो देखना आपकी ये सारी गलतियाँ पता नहीं कहाँ छूमंतर हो जाएँगी। सब आपके पास आएँगे, आपसे अच्छे से बात करेंगे। जब आप सफल हो जाओगे तो आपकी और भी कोई गलती होगी बड़ी तो वो भी माफ़ हो जाएगी। लेकिन जब तक आप बेरोज़गार हो, आत्मनिर्भर नहीं हो, तब तक साथियों आप चाहे कितना भी भला कर लो दूसरे के लिए, कहीं ना कहीं आपको गलत ठहरा ही दिया जाएगा। इसलिए कुछ दिनों के लिए अपनी दुनिया अलग बसा लीजिए, अपने आप में सिमट जाइए, बिल्कुल अप, अपने आप को अपने किताबों तक सीमित कर लीजिए, तभी आप सफल हो पाओगे। बुरे बनना पड़े लोगों की नज़रों में तो बुरे भी बन जाओ, जब सफल हो जाओगे तो वही बुराइयाँ आपकी अच्छाइयाँ बन जाएँगी। बस आपको हर हाल में सफल होना है तो अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ साथ आपको लोगों से कटना पड़ेगा, उनसे अलग होना पड़ेगा, तभी आप सफल हो पाओगे। सबको आप ये सोचो कि मैं सबको खुश भी रखूँ और फिर सफल हो जाऊँ, तो ये तो कभी संभव नहीं होगा। आप, मैंने भी ऐसा ही किया था, मैं किसी के साथ नहीं बोलती थी। जैसे कि मेरी कुछ बहनें हैं, गृहिणी हैं जो घर में रहकर पढ़ती हैं, उनको अड़ोस पड़ोस की कोई भी औरतें आकर बोलेंगी, बातें करेंगी, बातों में लगाएँगी, तो साथियों उनको बस आराम से ये ये ढिंढोरा नहीं पीटना है मेरी बहनों को कि मैं पढ़ रही हूँ, मैं तैयारी कर रही हूँ। कुछ भी बहाना बना के उनके आगे से उनके उनसे इधर उधर हो जाओ और फिर अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। उनकी बातों को, उनकी बातों की ओर गौर ही मत करो कि वो क्या कह रही हैं। वो ज़रूर कहेंगी कि आई हुई के पास बैठती नहीं है, बातें नहीं करती है, तो उनकी बातों में कुछ नहीं रखा है, कोई सार नहीं है उनकी बातों का। वही घरेलू बातें, ये काम कर लिया, वो कर लिया, तो वो काम तो सारी उम्र ही करना है फिर, लेकिन ये समय फिर लौट कर नहीं आएगा। तो याद रखना, मेरी बहनों से भी मैं यही कहना चाहूँगी और बाकी के जितने भी साथी तैयारी करने वाले हैं वो अपने आप को सीमित कर लें, अपना एक अलग दायरा बना लें, अपनी अलग दुनिया बसा लें कुछ दिनों के लिए। जब आप सफल हो जाओ तब आप जी भर कर रिश्तेदारी निभा लेना, जी भर कर सारे काम कर लेना, सभी कार्यक्रमों में आप हिस्सा ले लेना, लेकिन अभी कुछ दिनों के लिए एक प्रकार से एकांतवास में चले जाओ। बिल्कुल अपने आप को अपनी किताबों तक, अपने कमरे के किसी कोने तक समेट कर रखो। जितना अपने आप को समेट कर रखोगे उतना ही आप अपनी पढ़ाई को ज़्यादा समय दे पाओगे और जितना ज़्यादा समय दोगे उतना ही आपके लिए परिणाम बेहतर आएगा। और एक बात और याद रखना साथियों, अगर पढ़ाई के समय या तैयारी के दौरान आपके सामने बाधाएँ आ रही हैं, मुश्किलें आ रही हैं, तो याद रखना ये मुश्किलें आपके सफ़र का हिस्सा हैं और ये आपकी सफलता को पक्का करती जा रही हैं। क्योंकि जिनको सारी सुविधाएँ मिलती हैं, जिनको पूरा समय मिलता है, वो कुछ नहीं कर पाते। जो कठिन परिस्थितियों में या विपरीत परिस्थितियों में तैयारी करते हैं, आप पीछे का इतिहास उठाकर देख लेना, जो विपरीत परिस्थितियों में तैयारी करते हैं वही सफल हो पाते हैं। जिनको 24 घंटे मिले हुए हैं तैयारी के लिए, जिनको कुछ भी काम नहीं करना पड़ रहा, खुद का काम भी, जिनको खाना मिल रहा है बना बनाया, यानी जिनको कुछ भी काम नहीं करना पड़ रहा, वो आप देख लेना कभी बहुत कम संख्या ऐसी होती है जो ऐसे बच्चे सफल होते हैं। सफल वही होते हैं जो साथ में काम भी करते हैं और तैयारी भी करते हैं, क्योंकि उनको पता होता है उनको जितना समय मिलता है पढ़ने के लिए वो उतना पूरा समय देते हैं। और जिनको चौबीसों घंटे तैयारी के लिए मिले हुए हैं वो कभी भी अपना पूरा समर्पण नहीं कर पाते। तो याद रखना, जितने भी परिस्थितियाँ विपरीत मिले उतना ही आप इतिहास रचोगे, उतने ही आप सफल होगे। और अपने आपका दिमाग जो है वो ये कहेगा कि मैं पढ़ता पढ़ता थक गया हूँ, लेकिन जितना भी लक्ष्य बनाओ दिन का उसको पूरा करके ही सोना। ये सिर्फ आपका वहम है कि आपका दिमाग थकता है। दिमाग को आप जितना प्रॉब्लम में डालोगे उतना ही ये जल्दी काम करेगा और उतना ही ये याद भी ज़्यादा कर पाएगा। तो इसको जो चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है उसको बार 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 पढ़ो। जितनी समस्या दोगे दिमाग को उतना ही ये शार्प होता जाएगा और उतना ही बेहतर होता जाएगा। दिमाग कभी थकता नहीं है, ये सिर्फ हमारा वहम है कि दिमाग थक गया है। और दिमाग सबका एक जैसा ही होता है, ये नहीं है कि किसी को भी एक बार पढ़ने से ही याद हो जाता है, सभी को बार बार पढ़ना पड़ता है। इसी प्रकार से आप भी बार बार पढ़िए, अपने दिमाग को जितना ज़्यादा इस्तेमाल करोगे, जितनी ज़्यादा इसकी घिसाई करोगे, उतना ही ये ज़्यादा पहनना होगा। तो पूरी तरह से समर्पित होकर 2024 में आपको सफल होना है तो कुछ दिनों के लिए अपनी एक अलग दुनिया बसा लो और बुरे बन जाओ लोगों की नज़रों में, कोई बुराई नहीं है। अपने लिए लोगों की, अपने लिए काम कर रहे हो, खुद के लिए खुद पर काम कर रहे हो, लोगों की नज़रों में बुरा बनने में कोई बुराई नहीं है। कुछ दिनों के लिए बुरे बन जाइए। तो साथियों, मेरा तो कहने का यही उद्देश्य है। मैंने भी ऐसे ही किया था ना, मैं किसी से फालतू बात करती थी। मैं तो जैसा कि आपको कई बार बताया है, मैं तो कानों में ईयरपिन लगा के रखती थी, मोबाइल से कनेक्ट करके उसको, और वो वीडियो सुनती रहती थी। बाहर भी जब काम के लिए निकलती थी, कोई औरत मुझको बोलती थी तो मैं ऐसे इशारा कर देती थी कानों की तरफ की मुझे सुनाई नहीं दे रहा। फिर कुछ औरतें कहती भी थी कि सारे दिन क्या कानों में लगा रखा है, सुनना बंद हो जाएगा। तो मैं यही कहती थी कि अगर सफल हो गई तो कोई ना कोई इलाज करवा ही लूँगी, और अगर असफल हुई तो, अगर सफल नहीं हो पाई तो कोई बात नहीं, मुझे आप लोगों के ताने सुनाई नहीं देंगे।
मैं तो बस यही कहती थी, उनकी बातों को कभी दिल पर नहीं लेती थी, लेकिन ये मन में हमेशा रहता था कि हाँ, अगर मैं असफल हुई तो इस बार भी मुझे फिर से लोगों की सहानुभूति मिलेगी। और ये मैंने ठान रखा था कि इस बार मुझे सहानुभूति नहीं, बधाई चाहिए, और वो मैंने किया साथियों। सिर्फ और सिर्फ दृढ़ इच्छा शक्ति और सकारात्मक सोच के बल पर इतनी विपरीत परिस्थितियों में भी मैंने इतनी बड़ी सफलता पाई है, तो आप भी पा सकते हैं। मैं चाहती हूँ कि मेरे साथी मेरे इन वीडियो से प्रेरणा लेकर अगर अपने जीवन को अच्छा बना पाते हैं, कुछ सुधार कर पाते हैं, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। तो साथियों, बस इतना ही कहूँगी, अपनी एक अलग दुनिया बना लीजिए। आज से, अभी से कुछ दिनों के लिए समाज से कट जाइए, बिल्कुल एकांतवास में चले जाइए, सिर्फ अपनी किताबों के पास, अपनी किताबों को अपना सच्चा मित्र बनाइए, वही आपके काम आएंगी। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।